Bangladesh ने पाकिस्तान को उसी के घर में हुई टेस्ट सीरीज में दो शून्य से हरा दिया। इस हार के बाद से ही टीम की घनघोर आलोचना हो रही है। इस हार ने पाकिस्तान का एक और नुकसान किया है। वो लोग अब ICC टेस्ट रैंकिंग्स में आठवें नंबर पर आ गए हैं। ये साल उन्नीस सौ पैंसठ के बाद उनकी सबसे खराब रैंक है और इन सब मामलों से पूर्व कप्तान वसीम अकरम बहुत दुखी हैं। एएफपी के मुताबिक अकरम बोले, वो जिस तरह अच्छी पोजीशन से हारे, पूर्व प्लेयर, कप्तान और खेल प्रेमी के रूप में मैं शर्मिंदा हो गया। मुझे ये चीज समझ ही नहीं आई। दोनों ही टेस्ट पाकिस्तान ने मजबूत होने के बाद गंवाए। पहले टेस्ट में इन्होंने पहली पारी घोषित की और दूसरे में तो Bangladesh की छह विकेट सिर्फ 26 रन पर गिरा लिए, लेकिन दोनों ही बार इन्हें हार मिली। दूसरे टेस्ट की पहली पारी में विकेटकीपर लिटन दास ने मेहदी हसन मिराज के साथ मिलकर कमाल की साझेदारी की। इस साझेदारी के दम पर न सिर्फ Bangladesh मुश्किल से निकला, बल्कि अंत में टेस्ट मैच के साथ सीरीज भी अपने नाम की। अपनी बात आगे बढ़ाते हुए अकरम बोले, ये बड़ा झटका है और अभी हमारी क्रिकेट एक दौराहे पर आ खड़ी हुई है। हम अपने घर में लगातार हार रहे हैं। ये हमारी क्रिकेट की क्वालिटी के बारे में बहुत कुछ कहता है। Bangladesh से मिली हार के बाद पाकिस्तान के टेस्ट कप्तान शान मसूद भी बहुत निराश दिखे थे। उन्होंने सीरीज के बाद कहा था, ये बहुत ज्यादा निराशाजनक है, खासतौर से जब आप होम सीजन शुरू करते हैं। ये ऐसी चीज है जिसे लेकर हम सभी लोग बहुत उत्साहित रहते हैं। हमने इस मौके के लिए दस महीने इंतजार किया। ये कहानी लगभग एक जैसी ही है, ऑस्ट्रेलिया की तरह। हमने अपने सबक नहीं सीखे। मैं सोचता हूं कि वक्त आ गया है जब हमें एहसास करना होगा कि हमने वहां सोचा था कि हम अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन मैच फिनिश नहीं हो रहे थे। हमें इस पर काम करना होगा। बता दें कि अकरम ने अपने पूरे जीवन में पाकिस्तानी टेस्ट टीम का इतना बुरा हाल नहीं देखा। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक ये टीम उन्नीस सौ पैंसठ के बाद पहली बार ICC टेस्ट रैंकिंग्स में इतना नीचे है। अकरम का जन्म साल उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। मौजूदा टेस्ट रैंकिंग्स में पाकिस्तान से नीचे बस Bangladesh, आयरलैंड, जिम्बाब्वे और अफगानिस्तान की टीम्स हैं। वेस्टइंडीज और श्रीलंका ने एक एक पायदान चढ़ते हुए सातवें और छठे नंबर पर कब्जा किया हुआ है। न्यूजीलैंड नंबर पांच, साउथ अफ्रीका चार, इंग्लैंड तीन, टीम इंडिया नंबर दो और ऑस्ट्रेलिया नंबर एक की पोजीशन पर कायम है। रेटिंग्स की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के पास एक सौ चौबीस, भारत के पास एक सौ बीस, इंग्लैंड के पास एक सौ आठ और साउथ अफ्रीका के पास एक सौ चार रेटिंग पॉइंट्स हैं। इनके अलावा कोई भी टीम रेटिंग पॉइंट्स में तीन अंकों तक नहीं पहुंच पाई है। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।